दोस्तों तो कैसे हैं आप स्वाधत करता हूँ आपके अपनी चनल क्रिकले और फोकस पर मैं आपका इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं MCG Ground में जो Melbourne में World Cup Final खेला जाएगा Women's T20 World Cup का Women's International Day पर यानि 8 March को परफेक्ट डे चूज किया गया वर्ल्ड कप का क्योंकि Women's International Day और साथी साथ आपको बता दूं पहले की बात करें जो आपको यहां पर दिख रहा है चाहे वो लास्ट मैच उस मैच में इंडिया ने इनको हराया था ऊस्टेलिया को हमने लास्ट वर्ल्ड कप में भी हराया था ODF World Cup में भी हराया था उमीद करते हैं कि कल के match में ना हरे बड़े games में Australia कुछ अलगी level पे खेलते हैं experience है बड़ी games में उनको खेल लेगा उमीद करते हैं कल शेफाली वर्मा, हर्मन प्रीत कौर और स्मृति मंधाना इंडिया को जिता दे मेरे साब से कल के match में सबसे important खिलाड़ी स्मृति मंधारवन, हर्मन प्रीत को होना ही होगा क्योंकि यहाँ पे जो शेफाली वर्मा वर्ल नंबर वन रैंक बैट्समें बन चुकी हैं बैट्समें मुझे कहना चाहिए उनके सामने पूरी हैं प्लैनिंग करके आने होगा उस्ट्रेलिया मेगान शकटने अल्रेडी बोल दिये कि हमारे प्लैन्स रेडी है वी नो हाव टू स्टॉप बोल्ड स्टेटमें दे दी है उन्होंने देखना होगा खल क्या करते हैं उम्मीद कर रहा हूँ कि पताई ज़री है वर्ल्ड कप में आपको यहां पर 150 के करीब का स्कोर देने को मिल सकता है मेरे इसाब से इंडिया अगर बैटिंग करती है पहले उम्मीद करता हो अच्छा स्कोर खड़ा कर पाईगी क्योंकि ऑस्ट्रेलिया की बैटिंग काफी अच्छी है और यह एक चैलेंजिंग मैच होने वाल है मुझे लगता है पढ़ना भारी ऑस्ट्रेलिया का है एक्सपीरियंस, वर्ल्ड चैंपियन्स, होम ग्राउड एडवांटेज यह सब की फैक्टर्स है जो यहां पर रोल अदक कर सकता है और यहां पर उम्मीद करता हूँ, मैं गलत साबित हो हूँ और इंडिया जीत जाए लेकिन अगर कोई मुझसे पुछेगा दिल बोलता है कि यहां इंडिया को जीतता चीए रहे कि अगर कोई पुछेगा अगर मैं यूट्रल रहके हूँ तो मुझे लगता है कि ऑस्टेलिया इंडिया जीतने वाली है लेकिन पूरा गलत होना चाहता हूँ मैं सिर्फ और सिर्फ चाहता हूँ इंडिया मैच जीते चलिए अब यहां के हम अनलेसिस स्टार्ट करते हैं पहला मैच जो इस वर्ट कप का खेला गया था इन्ही दोरों टीम्स के बीच में खेला गया था इंडिया ने 132 रन करें थे चार विक्टे खोकर स्लो विकेट थी स्पिनर्स को इंडिया को बहुत फाइदा मिला अभी तक इन्होंने वर्ल्ड कप में परफॉर्मेंस नहीं दिया कल इन दोनों को आप ग्रैंड लीग में ट्राय करने वाले हैं उमीद करते हैं कुल कुछ अच्छा आपके लिए करके दें स्विर्टीम बंदाना वैसे ही बड़े मैच के प्लेयर है क्योंकि शेफाली वर्मा का कितना बड़ा रोल रहा है जामिय रोड्रिकी यहां पर नंबर तीन पर आपको दिख रही है हनुन प्रीत कौर आपको दिख रही है नंबर चार पर वेदा कृष्ण मूर्थी दीप्ति शर्मा और तानिया भाटिया यहां पर आपको बतातों जामिय रोड्रिकी यह बहुत टेक्निकली साउंड प्लेयर है और जूरत पढ़ने पर एक अच्छी निक्स खेल सकती है काफी कम लोग इनको ट्राय कर रहे है नंबर तीन पर एक टेक्निकली साउंड प्लेयर चाहिए रहता है और वैसे ही है पूरी परफेक्ट प्लेयर है शिखा पांडे हैं फास्ट बोलिंग करेंगी रजेश वही रादा और पूनम्यादव आपको स्पिन करते दिख जाएंगी पूनम्यादव अपनी लेक ब्रेक्स ऑफ्स्ट्रिलिया को फिर तंग कर दे यही उम्मीद है कि ऐसा ही होने वला है बेंच पे रिचा गोश, हर्लीन दोयल, पूजा वस्तराकर और अरुनादवत्तर एड़ी आपको देखने को मिलेंगी अगर जूरत पढ़ती है मेरे इसाब से एक पेस बोलर को खिलाया जा सकता है अरुनादवत्तर एड़ी को ही यहां पे आप मानके चलो मौका मिलेगा हाला कि पूजा वस्तराकर काफी बड़िया प्लेयर है लेकिन यह इंजरी से इतना जून जी और रिसेंट फॉर्म इनका च्छन नहीं है जो इंग्लेंड ऑस्ट्रेलिया और इंडिया के रही थी उसमें भी पांच उक्ते लेकर गई थी और यहां पे अलीसा हीली मेरे साबसे इस विकेट पर अच्छा कर सकती है और साथी साथ इनके लिए एक अच्छी बात यह है कि हार्ट सरफेश है और यह बाउंस पसंद करती है बैठ पर गेंदाय तो अच्छे खासे शॉर्ट्स लगा सकती है अगर इंडिया इनको चारों को जल्दी आउट कर लेती है तो इंडिया का 50 परसेंट काम हो गया क्योंकि इसके बैटिंग वीक है उस्ट्रेलिया की अलीसा पेरी मिडल ओर में नहीं दिख रही रही रेचल हैंस जैसुनासन निकोला केरी फास बोली करेंगे और एक अच्छ दली सा कविंस यह आपको दिखेंगे में नंबर वान बूलर नहीं नहीं है क्योंकि सोफी एकलिस्टोन इंग्लेंड की बन चुकी है लेकिन अभी भी आप कह सकते हो वर्ल्ड की बेस्ट वास्ट बोलर है में चक्ट और सबनाम इसमाइल की बात करने की जड़रत है नहीं इ प्रिक लग रही है क्योंकि यहां पर साथ बुलर्स के साथ ऐस्टेलिया जा रही है छे मिन बुलर्स और सेवंथ अगर हम काउंट करें एशले गाड़र भी बोलिंग कर सकती है वर्ल्ड कप में क्या हुआ यह देख लेती हैं बैथ मुनी ने पांच मैच में 181 यहां पर श मिलनी चाहिए अगर इंडिया जीतती है मैच इंडिया के जीतने के लिए सबसे की प्लियर्स यह दुनों रहेंगी हर्मन प्रीत कौर की वह यह कोई नहीं बूल सकता है जो वन डे के वर्ल्ड कप में इन्होंने सेमी फाइनल में खेली थी और श्रीलिया के सामने पूरी तर फेवरेट स्टैग मामला कामना आए और इंडिया यह वर्ल्ड कप घर लेकर आए इंडिया में टीम सेलेक्शन में देखो विकेट कीपिंग के टेगरी में तो आल्मुस्ट कंफर्म ही मानके चले हैं लीसा हीली बैटा रहेंगी क्योंकि ओपनिंग कर रही है अब जल्दी इंडिया के विकेट कीपर बैटिंग आयना है लेकिन स्टंपिंग कैच सही काफी काम कर गए थे तो यह लखा जाता है कि अब क्या होगा विकेट कीपिंग में डिस्मिसल कौन जाधा कर जाए वह आपको स्ट्रॉंग टीम के हिसाब से देखना होता है बैटिंग सेक्शन मे बैथ मुनी, मेग लेनिंग, स्मिर्ती मंधाना, जामिय रोडरिगी, एशलेग गार्डनर, छे बैस्ट प्लियर सबसे टॉप पर आपको दिख रहे हैं इसके लावा मैं आपको कोई चोईस नहीं दूँगा इन दोनों को ग्रेंड लिग में ट्राय करने कर लो बाकि रीचा जोनासन वेरी की बोलर, रीप्ती शर्मा बहुत की, इन तीनों में से मैं किसी को आपको सजेस्ट नहीं करूँगा, ग्रैंड लीग में जैसे आपको बोला है हमन पीत को बर्थडे पर जरूर ट्राय करें, बर्थडे हो ना हूँ यार, बड़े मैच की प्लियर है, ट्राय क मेरे साब से सबसे गी प्लियर जो आपको इस पैच में दिख सकती है, सोफी मिलाउनिक्स उनली 6% कैन बी यौर स्टार प्लियर टो वाच ओट फॉर कल के मैच में, उमीद करता हो कुछ जादा ना करें, लेकिन मेरे साब से अगर तो एक डिफरेंशल पिक बहुत अच्छी मेगांच काट, पूनम यादव, शिखा पांडे, यह सब अच्छी पिक्स है, राधा यादव इनको तंग कर सकती है, लास्ट वच खेली भी नहीं थी तो राधा यादव एक पोटेंट वेपन मन जाता है, क्यों मैं ऐसा बोल रहा हूँ, क्योंकि राधा यादव जो फर्स यदि आप अभी दर्ट टेलिग्राम में जुड़े हैं, आपको सिंप्ली सर्च कर लेना है, क्रिकला उन फोकास्ट, विदाउट स्पेस जो आपको यहाँ पर दिख रहा है, बिना स्पेस के अगर आप यह सर्च करते हैं, आपको अराम से चैनल मिल जाएगा, 47,000 लोग जो जोड़ चुके हैं, आप भी जल्दी करें और जोड़ जाएं, और आपको बिल्कुल free cricket knowledge यहां पर दी जाती है, और कोई भी update होता है, आपको यहाँ दिया जाएगा, वर्ल्ड कप का final है, जोड़ जोड़ जाएं, इसाथ चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो अवर्श जाहो तो एक और प्लियर एशले गार्णनों कर सकते हो, सुबा तक हम देखेंगे, यह मैच में आपको कहूँगा, सजेस्ट करूँगा, ग्रैंड लीग में ट्राय करें, और साथ-साथ मैच को सपोर्ट करें, इंडिया की टीम को, और यह कुछ मैचे ऐसे होते हैं, जो हम जीतना चाहते हैं, खुछ से ज़्यादा यह ज़रूर यह है कि भारत मैं जीते हूं, अब भारत को सब्बोर्ट करेंगे, लेकिन मेरे साथ से अधर मैं फेस फेंटैसी पर ट्राय करूँ, तो परें आस्ट्रेलिया की अरीसा हिलियो और जैस्ट जोनासन को ट्राय किया, उम लेख wann चाहते हैं, तो टीम जीते हैं, लेकिन में बखार ब्ली और जबेता हैं, लेकिस भारत में एकिकन जोनासन को यहाँ, एमया जोनासन को बछेटियों तिamm हैं गो। मैं को यह हैं ज़ियों हैं त양 करेंख से आसरे